हेलो फ्रेंट्स आज मैं ऐसी हम्रेमिडी शेयर कर रही हूँ जो इस बदलते मौसम में हर किसी को बार बार और जल्दी जल्दी होने वाली सल्दी जुखाम खासी बुखार या सीने में बल्गम जमा हो जाना बौडी पेन होना या कोई भी तरह की प्रॉब्लम चोंकि हमारी होने की बज़ा से होती है तो बस इस ड्रिंग को तीन से पांच दिल लेने के बाद यह सारी प्रॉब्लम आपकी छूम मंतर होने वाली और आपको बहुत पसंद भी आएगा उससे पहले मैं हूँ अश्मी उस्वागत करती हूँ आपका मेचन असमी स्पोड में इसको बनान गोर्डन मिल्क बना रही हूँ जिसको आप किसी भी सिजनल मौसम में ले सकते हैं तो इसके लिए आपको एक गलास भरके दूड लेना है दूड अगर पतला होगा तो ज्यादा बैटर है बटर थोड़ा गाड़ा है तो कोई बैट नहीं चलेगा अब हमें डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं हो तो 3-5 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर पानी आड़ किया है क्योंकि जब हम इसको बॉइल करेंगे थोड़ा सा गाड़ा होता है तो उससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इसलिए पानी आप जरूर आड़ करें तो जो मैंने गोर्ड ग्रेट करके रखा था उसका एक चमाशम को इसमें डाल देना है उसके बाद यहाँ पर पिंच आप आपको हल्दी डालना है हल्दी में अंटी बैक्टिरियल गोड होते हैं जो आपके कोड कप चेस कंजेशन हर चीज में आपको बहुत हेल्प करते हैं सेम ब्लैक पेपर प तो अगर जिंजर आप है तो उसको ग्रेट करके डाल दीजेए या फिर आपके पाद ऐसा ड्राय जिंजर पाउडर है तो आप वो एक छोटी टीजपून ले सकते हैं उसके बाद मैंने यहाँ पर एक छोटी टीजपून डाल चीनी का पाउडर लिया है यह सारी चीजे एं मेडियम फ्लेब में इसको अच्छे से बॉयल करते हुए पकाना है तो यह देखिए बॉयल होना स्टार्ट हो गया है लगवा छे से साथ में टोटल लगेंगे और यह अच्छे से रिडियूस हो जाएगा सारी चीजों की अच्छे सी इसमें पूरी इसमें आरोमा आ इसको गर्मा घरम में ले सकते हैं गोर्डन उल स्टार्ट हो गया है तो ड्योंड रिलीव मिलेगा से जशना सफना बड़ें ओर वाली परिशानी जोकि बचों दो से लेकर बड़े? UK Inner और two protons लेना है तो से शोगर बिना बूर्ड के आप ऐसे लीजे और आपको बहुत ही health benefit मिलेंगे तो जरूर ट्राय करें और comment करके बताएं कि आपको इसके कैसे results मिले तब तक के लिए बाई